उत्रप्रदेश में बड़ा माफिया रहा मुक्तार अंसारी की गुरवार को मौत हो गई बांदा जेल में बंद मुक्तार अंसारी कोल्टी के शकायत और बिहुशी के हालत में मेडिकल कॉलेज लाया गया नौ डॉक्टरों ने लाज किया लेकिन उसे बचाया नहीं जा सका बताया जा रहा है बैरक में मुक्तार अंसारी अचानक भूश होकर गिर गया था आज तीन डॉक्टरों का पैनल श्रब का पोस्ट मॉटम करेगा मुक्तार अंसारी को आज गाजीपुर के कालाबाग कब्रिस्तान में सुपर देख हाथ दिया जा सकता है मुक्तार अंसारी की मौत के बाद प्रदेशवर में पुलिस अलर्ट मोट पर आ गई है मुक्तार अंसारी की मौत पर अलग-अलग नेताओं की प्रतिक्रिया भी सामने आ रही है कोई इसे साज़श करार देते हुए जाज की मांग कर रहा है तो कोई इसे निंदनीय बता रहा है मुक्तार अंसारी को लेकर किसने क्या कहा आईए जानते हैं हाली में अपनी पार्टी का कॉंगर्स में विलै करने वाले पपुयादव ने एक्सपर पोस्ट कर अपनी प्रतिक्रियाज जाहर गे। अल्ला से दुआ है कि वो मुक्तार अंसारी को मगफिराह अदा करें। उनके खांदान और उनके चाहने वाले को सब्रे जमील अता करें। गाजीपूर की आवाम ने पहले अपने चहेते बेटे और भाई को खो दिया है। मुक्तार अंसारी ने प्रसाशन पर गंभीर आरोप लगाया था। इन्हें जहर दिया गया है। बावजूद उसके सरकार ने उनके इलाज पर तवजून नहीं दी। ये निंदनी हैं और अफसोस जनक है। कॉंग्रस ने मुक्तार अंसारी की मौत पर प्रतिक्रिया देते हुए इसकी जाँच की मांग की है। कॉंग्रस प्रवक्ता सुरेंद राजपूर्थ ने कहा जो सरीके से मुक्तार अंसारी ने कुछ दिन पहले हत्या की आशन का जताई थी कि उन्हें धीमा जहर दिया जा रहा है। कि पुष्टी होती हुई दिखाई दे रहा है। प्रशाशन निर्लज तरीके से कह रहा है कि हार्ट अटाक से मौत हुई है। साश्ण और प्रशाशन ये बात मानने को तयार नहीं है कि उनसे गंभीर चूके हुई है। आरोपी मुक्तार अंसारी की जेल में मौत हुई है वो उत्तर प्रदेश की भारती जन्ता पार्टी की सरकार पर गंभीर प्रश्न खड़े करती है इससे पहले एक आरोपी बुन्ना वजरंगी जेल में ठोग दिया जाता है तमाम आरोपी अस्पताल जाते वक्त हत्यारे अपराधी उनको खुले आम मार के चले जाते हैं कोई अपराधी कचहरी में कतल करता है और मार दिया जाता है क्या ये उत्तर प्रदेश की कानून में वस्ता है? इस तरीके से शाषन प्रसाषन चलेगा? इस तरीके से जेले चलेंगी? मुक्तार अंसारी ने कुछ दिन पहले आरोब लगाया था कि उन्हें धीमा जहर दिया जा रहा है और आज प्रशाशन बता रहा है कि उनकी दिल का दोरा पढ़ने से मौत होगी इसकी उच्चिस तरिये जाच होनी चाहिए हाई कोड के सिटिंग जच के सुपरविजन में जाच हो ताकि पता चले लोगों को कि जेलो में क्या हो रहा है और उक्तर पुदेश के शाशन में किस तरीके का जंगल राज चल रहा है देश कानून से चलना चाहिए सजा देने का काम अदालतों का है उधर सपा प्रवक्ता सुमया राणा ने कहा कि रमजान में जेलों में रहने वाले शहाबुद्दिन भाई अतीक चाक्या भाई और मुक्तार भाई की मौत होना लौ एन ओडर और सम्विधान की धजिया उडाना है जिस तरह से जेल में रहते हुए मौते हो रही है और उससे बिमारी का रूप दिया जा रहा है भारतिया जन्ता पार्टी की सरकार में जिस तरह से जेल में भूकर मौते हो रही है इसकी बड़ी जांच होनी चाहिए भीमार्मी चीफ चंदरशेकर आजाद ने एकस्पर पोस्ट करते हुए लिखा पूर्विदायक मुक्तार अंसारी जी का आसमयक निधन बेहत दुखद है मैं विर्नमर सद्धानजली अरपित करता हूँ मेरी सम्वेदिराएं उनके परिजन और समर्थकों के प्रती है प्रक्रती उन्हें ये असीम दुख सहने की शक्ती प्रदान करे पूर्व में उन्होंने अपनी हत्या की आशन का वेक्ति की थी मैं मानिय उच नियाले और उतरप्रदेश से उनकी मृत्यू की सीवियाई जांच की मांग करता हूँ आरजेडी नेता तुईश पताफ व्यादव ने कहा यूपी के पूर विधायक श्री मुक्तार अंसारी के इंतकाल का दुखत समाचार मिला इश्वर से प्रातना करता हूँ दिवंगद आत्मा को शांती दे तथा शुगा कोलव परेजनों को दुख सहने की शक्ती ब्रदान करे बिहार के डिप्टी सीम रहे तेजस्वी यादव ने एक्स पर लिखा यूपी के पूर विधायक मुक्तार अंसारी के इंतकाल का दुखत समाचार मिला परवर्दगार से पातना है कि दिवंगद आत्मा को शांती तथा शोगा कूल परेजनों को दुख सहने की शक्ती ब्रदान करे कुछ दिन पूर्व उन्होने शकायत की थी कि उन्हें जेल में जहर दिया गया फिर भी कम्भीता से नहीं लिया गया प्रधम दर्ष्टिया से नयायोचित और मानियन नहीं लगता है संवधानिक संस्थाओं को ऐसे विचित्रमामलों और घटनाओं पर संग्यान लेना चाहिए